Vishesh Patra 27 जून 2020, B.K. Ratanmohini Dadi ji द्वारा Madhuban से प्रकाशित। प्राण प्यारे अव्यक्त मूर्त माता पिता बाप दादा के अति लाडले, सदा साथी को साथ रख साक्षी हो हर पाठ बजाते हुए कदम में सफलता की अनुभूति करने वाले सभी इस बने बनाए ड्रामा की अविनाशी नूंद प्रमाण सदा एक रस स्थिति में स्थित रहे। विश्व कल्याण की सेवा में तत्पर निमित्त मीठी टीचर्स बहनें तथा सर्व ब्राह्मण कुल भूषण भाई बहनें, ईश्वरीय स्नेह संपन्न मधुर याद स्वीकार करना जी। बात समाचार आप सब वर्तमान देश और विदेश के समाचार सुनते अपनी कल्याण की शुभ भावनाओं द्वारा विश्व को सकाश देने की सेवा कर रहे होंगे। ड्रामा की यह सीन भी हम सबको अपनी अचल अडोल एक रस स्थिति द्वारा मनसा सेवा करने का अभ्यासी बना रही है। सभी अपने अपने स्थानों पर रहकर अच्छी तपस्या कर रहे हैं। Madhuban के कार्यक्रमों के बारे में भी सब पूछते रहते हैं, लेकिन वर्तमान में जिस प्रकार से भारत में Corona के पेशेंट्स बढ़ते जा रहे हैं, सरकार समय प्रति समय सबकी सुरक्षा के लिए गाइडलाइन देती रहती है। अभी 12 अगस्त 2020 तक तो ट्रेन आदि के आवागमन पर भी रोक लगा दी है। अतः आज यह Vishesh Patra आप सबके पास pandavbhawan, gyansarovar तथा shantivan के सभी कार्यक्रमों के बारे में भेज रहे हैं। पहला, 12 अगस्त 2020 तक तीनों स्थानों के सभी कार्यक्रम स्थगित हैं। दूसरा, सितंबर माह में होने वाली विंग्स की कॉन्फ्रेंस अथवा योग शिविर आदि जो shantivan में रखे गए थे वह भी सब कैंसिल है। तीसरा, कुमारियों के लिए जो टीचर्स ट्रेनिंग का कार्यक्रम था वह भी अभी स्थगित है। बाकी 14 अगस्त से जो टीचर्स बहनों की भट्टियां आदि shantivan में रखी गई है उनकी सूचना आपको अनुकूल परिस्थितियों को देखते हुए शीघ्र ही भेजी जाएगी। आशा है आप सभी अपने अपने स्थानों पर रहते हुए ज्ञान योग की गहन अनुभूतियां करते ऊंचे से ऊंची स्थिति बनाने का पुरुषार्थ कर रहे होंगे। अच्छा, सभी को बहुत बहुत याद। ईश्वरीय सेवा में B.K. Ratanmohini जी। ओम शांति।